Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों, आज के वीडियो में आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा वीडियो देखिएगा जिससे कि एग्जाम में ये क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए तो आप उसे करके आ पाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक घड़ी प्रत्येक दिन 15 मिनट आगे हो जाती है, यदि उसे दोपहर 12 बजे सही सेट करके चलाया जाता है तो प्रातः 4 बजे वह क्या समय दिखाएगी। देखिएगा, एक घड़ी प्रत्येक दिन 15 मिनट आगे हो जाती है। प्रत्येक दिन का मतलब है एक दिन में 15 मिनट आगे हो जाना। एक दिन का मतलब क्या है, 24 घंटा। 24 घंटे में वो 15 मिनट आगे हो जाती है। ठीक है, एक दिन का मतलब 24 घंटे, 24 घंटे में वो 15 मिनट आगे हो जाती है। अब उसने बोला है कि 12 बजे, दोपहर के 12 बजे सही सेट करके चलाया जाता है तो प्रातः 4 बजे क्या समय दिखाएगी। अगर हम दोपहर के 12 बजे सही सेट कर देंगे तो दोपहर के 12 बजे से रात के 12 बजे तक 12 घंटे हो जाएंगे, क्योंकि उसने जो पूछा है प्रातः 4 बजे का पूछा है, मतलब सुबह के 4 बजे का। तो दोपहर के 12 बजे सही सेट करके चलाया था तो रात के 12 बजे तक 12 घंटे हो जाएंगे, और रात के 12 बजे से फिर सुबह के 4 बजे तक 4 घंटे हो जाएंगे, तो 12 और 4 16 घंटे हो जाएंगे। कितने घंटे, 16 घंटे। ठीक है, तो वो क्या समय दिखाएगी, मतलब 16 घंटे में वो क्या समय दिखाएगी। जब 24 घंटे में 15 मिनट आगे हो जाती है तो 16 घंटे में कितने मिनट आगे हो जाएगी, एक तरह से यही है सवाल। ठीक है, चलिए 16 घंटे में कितना आगे हो जाएगी, 24 घंटे में कितना आगे हो रही है भाई, 15। ठीक है, 24 घंटे में कितनी आगे हो रही है, 15। कितने घंटे में, 24 घंटे में। तो 16 घंटे में कितनी आगे हो जाएगी, 16 से आप यहां मल्टीप्लाई कर दोगे। भाई देखो 15 मिनट आगे हो रही है 24 घंटे में, तो 16 घंटे में कितनी हो जाएगी, यही पूछा है। 8 दूने का 16 कटेगा, 8 त्रिक का 24, 3 से 15 5 बार में कटेगा, 5 काउंट पे 2 से कर दो तो 10, मतलब 10 मिनट आगे हो जाएगी। तो प्रातः 4 बजे वह क्या समय दिखाएगी, प्रातः 4 बजे, प्रातः 4 बजे क्या समय दिखाएगी। 4 देखो कैसे बजते हैं, ऐसे बजते हैं। ठीक है, और 10 मिनट वो आगे हो गई, तो 4 बजे के समय पर वो चार बज के दस मिनट का समय दिखाएगी। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन। मतलब सुबह के 4 बजे के टाइम पर वो चार बज के दस मिनट का टाइम दिखाएगी, क्योंकि 10 मिनट आगे हो जाएगी। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, अनिल का एक मित्र सुनील हर रविवार उससे मिलने आता है। पहली बार वह बारह बज के तीस पीएम पर आया। कितनी बजे आया, इधर लिखता हूं, बारह बज के तीस पीएम पर, ठीक है, आया। अगली बार एक बजकर बीस पीएम पर आया, एक बजकर बीस मिनट पर, ठीक है। फिर आया दो बज के तीस पर, दो बज के तीस पीएम पर आया, और फिर चार पीएम पर आया उसके बाद में, ठीक है, चार पीएम पर आया।
उसके बाद अनिल से मिलने सुनील कब आया? इसके बाद में वो कब आएगा? चलिए, पहले बारह बज के तीस मिनट पर आया, उसके बाद एक बज के बीस मिनट पर आया, उसके बाद दो बज के तीस मिनट पर आया, उसके बाद चार बजे आया, अब कितने बजे आएगा? देखिएगा, पहले आया था बारह बज के तीस मिनट पर, उसके बाद आया एक बज के बीस मिनट पर, तो यहाँ पे इसका अंतर निकाल लो। अंतर कितने का है भाई? पचास मिनट का अंतर है, ठीक है। एक बज के बीस मिनट के बाद दो बज के तीस मिनट पर आया, यहाँ भी आप अंतर निकाल लो, सत्तर मिनट का अंतर है। देखिएगा, एक बज के बीस मिनट से दो बज के बीस मिनट तक साठ मिनट हो जाएंगे, और ये तीस दे रखा है तो दस और दे रखा है, मतलब सत्तर मिनट। यहां भी इसका अंतर निकाल लो, दो बज के तीस मिनट से पूरा पूरा चार है, मतलब डेढ़ घंटा का फर्क है। डेढ़ घंटे का मतलब क्या हो गया? नब्बे मिनट का अंतर है, ठीक है। अब यहां पे देखो अंतर से आपको मालूम हो जाएगा, यहां पचास, यहां सत्तर, यहां नब्बे, तो नब्बे के बाद भैया सभी में आप डबल डिफरेंस करोगे तो यहां पे देखो बीस का अंतर, यहां पे देखो बीस का अंतर, तो यहां भी बीस का अंतर होगा, यानी कि पचास में बीस जोड़ा सत्तर, सत्तर में बीस जोड़ा नब्बे, नब्बे में बीस जोड़ेंगे तो एक सौ दस मिनट के बाद आएगा। चार बज के, चार बजने के बाद में वो कब आया? एक सौ दस मिनट के बाद आएगा। एक सौ दस मिनट का मतलब क्या है? एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, मतलब पांच बज जाएंगे, बचे कितने? पचास मिनट, तो पांच बज के पचास पीएम पर आएगा अगली बार। सुनील कब आया? पांच बज के पचास पीएम पर आया। किस ऑप्शन में देखिए, डी ऑप्शन में दिया गया है। यह प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी घड़ी के अंकों को एक को एल से, दो को एम से और आगे भी इसी प्रकार हो तो आठ पर कौन सा अक्षर होगा? आठ पर ना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ तक जाना है। एक पर क्या है एल और दो पर क्या है एम। अब ये लगातार है क्या? L M N O P Q R S, आठ नंबर पे एस होगा। ऐसे प्रश्न में तो ज्यादा समय आपको लगाना ही नहीं है, बस ये ध्यान रखना है कि एल के बाद जो अल्फाबेट है वो एम लगातार है, एल के बाद में एम ही आता है। कभी कभी एक अल्फाबेट छोड़ के दे देता, जैसे वो एक पे दे दिया एल, ठीक है, और दो पे दे देता वो एम की जगह एन, तो एम अल्फाबेट बीच में से गायब हो जाता, तो एक अल्फाबेट का वहां पे अंतर रहता, तो सभी में भी एक अल्फाबेट का अंतर आपको लेके चलना होता। इस बात का विशेष ध्यान रखना है आपको। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक घड़ी में चार बजकर तीस बजे हैं, यदि मिनट की सुई पूरब की ओर है तो घंटे की सुई किस दिशा में होगी?
देखिएगा, घड़ी में साढ़े चार बजे का उसने टाइम दिखाया तो इसका मतलब घंटे की सुई यहाँ पर होगी और मिनट की सुई छह पर होगी, तब आपके साढ़े चार बजेंगे। यही तो है प्रश्न। लेकिन उसने बोला है कि मिनट की सुई पूरब की ओर है, पूर्व की ओर, ये मिनट की सुई पूरब की ओर है। तो मिनट की सुई देखो कहाँ आ रही है, नीचे की तरफ आ रही है ना, इसको इसने पूर्व बोला है, पूर्व बोला है। तो पूरब का जस्ट अपोजिट क्या होता है भाई? पूरब का जस्ट अपोजिट पश्चिम होता है, ये बात आपको मालूम होगी। पूरब का जस्ट अपोजिट पश्चिम होता है, ठीक है। अब पूरब यहां पे है तो इसका लेफ्ट में ऐसे करके एंटी क्लॉकवाइज एक लाइन में यहां डाल लेता हूं ये वाली, क्योंकि चार दिशाएं हो जाएंगी, ठीक है। यहां पूरब आपको चाहे यहां दे दे, चाहे यहां पे दे दे, चाहे यहां पे, चाहे कहीं पे भी पूरब दे दे, पूरब का एंटी क्लॉकवाइज हमेशा उत्तर होता है, याद रखना। ये चारों दिशाओं को याद रखने की ट्रिक बता रहा हूं। अगर पूरब आपको यहां दे दे तो उत्तर यहां, पूरब यहां दे दे तो एंटी क्लॉकवाइज उत्तर यहां, पूरब यहां दे दे तो एंटी क्लॉकवाइज उत्तर यहां। और उत्तर के सामने क्या होता है? दक्षिण होता है। तो उसने बोला है कि घंटे की सुई किस दिशा में होगी। अब घंटे की सुई देखो ये किस दिशा में, यही तो दिशा है। ये कौन सी दिशा है? देखो यही तो दिशा है, ये वाली दिशा। तो ये वाली दिशा में है घंटे की सुई, तो उत्तर पूरब। घंटे की सुई किस दिशा में है? उत्तर और पूरब के बीच में है, उत्तर पूरब, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, नौ बजकर तीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण बनेगा? नौ बजकर तीस मिनट पर। तो देखिए नौ बजकर तीस मिनट का क्या है, मिनट की सुई कहां पर होगी? छह पे होगी, और घंटे की सुई नौ और दस के बीच में होगी, ठीक है। आधा घंटा का मतलब क्या है? आधे घंटा का है तो मतलब साढ़े दस हो, साढ़े ग्यारह हो, डेढ़ बजा हो, ढाई बजा हो। ऐसे में क्या होता है, जो घंटे की सुई है वो इन दोनों के बीच में होती है। अगर साढ़े तीन बज रहे हैं तो तीन और चार के बीच में होगी घंटे की सुई, साढ़े चार बज रहे हैं तो चार और पांच के बीच में होगी घंटे की सुई, बीच में होती है। अब ये आपका टाइम हो गया। अब आपसे बोला है कितने अंश का कोण बनेगा। मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि एक घंटे में तीस डिग्री का कोण होता है, दो घंटे में साठ डिग्री का कोण होता है, तीन घंटे में नब्बे डिग्री का कोण होता है, ठीक है। जब आपकी घंटे की सुई नौ पर होगी ऐसे, है ना, तो नाइन्टी के डिग्री का कोण आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा थ्री सिक्सटी का, हाफ वन एट्टी का, और आपका हाफ में से हाफ ये नाइन्टी का, ठीक है। तो ये नाइन्टी डिग्री का कोण आपको दिखाई दे रहा होगा। तो तीन घंटे में तो नाइन्टी डिग्री का कोण बनेगा ही बनेगा, ये नाइन्टी डिग्री का तो कोण बनना ही है, बनेगा ही बनेगा। अब ये क्या है, नौ से साढ़े नौ पे है घंटे की सुई, नौ से साढ़े नौ पर है। अगर दस पे होती तो पूरा एक घंटा हो जाता, लेकिन आधे पर है, मतलब आधा घंटा आगे है, नौ से आधा घंटा आगे है। जब एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनता है तो आधे घंटे में कितना बढ़ेगा, पंद्रह डिग्री का नहीं बनेगा क्या? सिंपल सी बात है। तो नब्बे डिग्री का ये और पंद्रह डिग्री का ये मिलकर के कितने डिग्री का बनेगा कोण, एक सौ पांच डिग्री का बनेगा भाई।
सी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही है। जो बच्चे लाइक नहीं कर रहे हैं वीडियो को, एक लाइक कर दीजिए। सभी बच्चों से एक ही रिक्वेस्ट है, जो वीडियो बनाओ मांगोगे वही वीडियो बना करके दूंगा। बस एक लाइक चाहता हूं मैं आपसे कि वीडियोस के लिए सिर्फ लाइक चाहिए। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।